है कि एल्रोओ एप्रिवन अज ने करांगे जीन प्याद जीड एक खोर थिए चीज़ों बोहती है डिवौल रांगे जीन प्याद जी ओर जी दी मोरिल डिवेल्पेंट थिए इस्तो पहला ہंसी पार्ट वन पिग्स जीन प्याद जहींव डिवेल्पिर्पेंट कबर कर चुकियां ते इना दिविच फर्क है एं मॉरल डिवेल्पेंट है ते वो कॉग्रेटिव डिवेल्पेंट सीगी इस तो पहला असी अपने शे पार्ट जो थियूरी जो पीए स्टेट दो है चौबीदी त्यारी दे लेई जो थियूरी अन्याने अपानू तो अगर तुसी वाल ना वीडियो नहीं देखियां ता इस वीडियो ते डिस्क्रिप्शन दे विच होना दा लिंक होएगा ते उपर आई बटन दे भी आ रहा हूगा क्योंकि ये सारी थियूरियां एक दूसरे ना लिंक नहीं है ना जिमें असी सब तो पहला है कंस्ट्र स्टार्ट करन लगे हैं ता है स्वीडियर लेंड दे सी ये पहली गल कर चुके हैं ता आज दी जो इना दी थियोरी है गी ए मॉरल डिवेल्प्मेंट दे बेस है ठीक है इन्हों से याद रखना जीन प्याज़े दी मॉरल डिवेल्प्मेंट थियूरी ता इखे तोसी पिक शीरी ता पिलवर्ग दी थियूरी देविच कि मॉरालेटी की हुंदी है ठीक है क्या जागो बच्चे नून राइट और रॉंग सही गल्च देविच जा बुड और बैट देविच अंतर बता लगेज़्े ता आसी बोल लांगे क्यों देविच मुरायलेटी आगी नेथि गेडियाँ पतल और दो बाद है किके सेखेंड है थर्ड आगी हेट्र एधनी कर दिया जब है तो फ्रीविस ये़र न्यंतर गवर्ड होने प्रेंगा नूं चेमें आंपड़ीस्टे विछ भूल दियां पंजाबी दे विच वी एदी लिख्या होया चीगा जिमें एनॉमी नूं यूमी लिख्या होया चीगता प्रीके ना इनूं एनुमस भी बोल देने इतना नॉमस मतलब एद उसी कंश्यूज नहीं होना मतलब सेम ही हुगा एसे तरीके नाल हेट्रोनॉमस ठीक है आट्रोनॉमस इदा लिखे आ सकतागा तो अपनी जो पहली स्टेज है उन्हों असी एनॉम्मी कहांगे ते ओ जीरो तो पांच साल दे बच्चे दे विच कबर कीते ने सेकिंड आगी हेट्रोनॉमी घ्रोनों जी जीरे पांच तो नौ साल दे बच्चे कबर कीते है ठर्डब ही हेट्रोनॉममी िरेसीप्रोसीटी नौ तो तेरह साल दे बच्चे कबर हो भूँगे एनौ फोर्थागी आटोनॉमी यह ते अडॉल सेंस है आडॉल सेंस लिखता मैples अगर उपर लिए 13 सी ता 13 तो ठारा तक दे कबर हो जानगे यह तुसी नोट कर लेना का अच्छे देविच एक खास गाल है कि अगर तुसी लग-लग सोर्च तो एदियां स्टेज़स दिखोंगे था इनन्हों इक दे विची कौंड कर लेंदेने ता करके जो चौथी और ती इसरी बांद जोगी आपने पेपर दे अकॉर्डिंग ही जानागा ते पेपर दे विच जदो एदा प्रीवेस येर क्वेशन आए होए ने जो अगर मैं उनना दे बेसे से दसा ता हेट्रोनॉमी रैसीप्रोसेटी नूँ भी एक स्टेज मन के जा रहे ने 9-13 साल तांगर के तुसी याद रखना क चार ने है बाकि जिस तरह दा क्वेश्चन आउदा गा पेपर दे विच उस तरह दी एडजस्टमेंट आपने आप हो जान्दी है क्वेश्चन नू देख दे होए अगर तो आनू कंसेप्ट क्लियर है ता तुसी थोड़ा बहुता आप भी सोच के उथे कर सकते हो चार पहली नूमाइपदे विच लिखता दूस्ती नू भी तुसी नू姓ट्ठो नू मी य्दि नूव में थीमदा लिख सकते हो धेर हbor जान्प्रों मी रसी प्रों मी रसी प्रों सीटी जो रसी प्रों सिटीन दले हैं आप जे हैंटेक्ट की अटो घνη को डिसी नोड बहुता फिर आपाँ चलांगे हुन अगे तब आज जे दी जो मॉरल डिवेल्टमेंट थियोरी है जो पहली स्टेज है उन्हों असी कहांगे एनॉमे जीरो तो पांच साल उन्हें देविच खुंदा किया देखो मॉरैलिटी वाले वारे अपानों की गल निकल की आओगी अपानों नोट करने है दो दो तिन दिन पॉइंट ने तो बहुत लंबी जोड़ी थियोरी नहीं है कि ताँ चाइड कैनोट अंडरस्टैंड अवार्ट मॉरैलिटी बिल्कुल सही गल है देखो जीरो तो पांच साल तक दे बच्चे नों इनना नहीं पता हुंदा के की सही है की गल्थ है ठीक है जा अंतरों नहीं पता ला सक्दा सही ते गल्थ देवेच ता मतलब ए मन के चलो के बच्चा मुरैलिटी बारे कुछ चांदा ही नहीं अकॉडिंग टू प्याजे जीरो तो पांच साल देड़ा बच्चा का नेक्स बिहेवियर ऑफ चाइड डपेंड्स ओनली अपॉन पेन एंड प्लेजर एनू भी याद रखना तुसी पेन एंड प्लेजर दर्द अते कुशी है ना बच्चा अगर मतलब किसे गल करके है ना जोड़ी कुई एक्टिविटी करके बच्चे नों प्लेजर मिल रहा है है ना ऊष़ी मिल रहा है तो दा न हम मतलब दर्द हो रहाहा साथा है तो है श्यक्ता बेहां भी या करोगा अगर बस बस बच्चा जो बच्चेश इना ना बच्चेश uh इक दे विच बच्चा किसे भी कार्ण करके नों पुख लगई हो सकती है कोई कार्ण हो सकता और रहागा ता एक दो में पॉइंट ने बस इनक याद रख लो पहली गाल तक बच्चे नों नैतिकता दी कोई समझ नहीं है कि दूसरा पेन अते प्लैजर ओदे बेशते ही ओ बिहेव कर दगा जो बच्चा होगा ता देखो कोलबर्ग ने भी एक मॉरल डेवेल्टमेंट दी थियोरी देती सी तो अनों याद होबें लास्ट आप पार्ट विच कीती होई या हो जो प्याजर आना जो एने मॉरल डेवेल्टमेंट दी थियोरी दिती है पहला दिती है ती कोलबर्ग ने अपनी मॉरल डेवेल्टमेंट दी थियोरी बात दे विच दिती है चीक है यह तुसी याद रखनागा आयनी सोचना कि अगर मैं प्याजर नूं बात दे विच करवा या ते कोल्वर्ग नूँ पहला करवाता के कोल्वर्ग ने थियोरी पहला देती होगी प्याजे काफी प्राणे ने थियोरी पहला देती है ते कोल्वर्ग ने बाच हाँ कोल्वर्ग दी जेडी मॉरल डिवेल्पेंट दी थी त्यूरिया ज्यादा फिमस है क्योंकि उन्हाने मतलब ज्यादा डंगा आई दे विच गल कीती है एस कंपेर टू जीन प्याज़ग सेकंड स्टेज है जी हेट्रोनॉमी एदे विच पाइंट तो नौ साल दे बच्चे आणगे एदे केड़े केड़े की पॉइंट नहीं आपा नोट कर जाएं सब तो पहला चाइड ठिंक डैट रूल्स आर डवाइंड एथे बच्चा है इस हो उद्धा कि जो रूल्स ने न वो डवाइंड ने मतलब कोई महाशक्ती है कोई बहुत बड़ी शक्ती है जिने रूल बनाए यह है कि जड़े रूल्स ने है न वो तोड़े नहीं जा सकते जो रूल बनगे वो बनगे वो चेंज नहीं हुंदे किसे बड़ी महाशक्ती ने है न बहुत मतलब किसे बड़े परसन ने लालो ए रूल्स बनाए ने ए एबसल्यूट ने ए तोड़े नहीं जा सकते ठीक है जी में देखो चूट बोलना चीक है गलत है बच्चे नो लगूगा कि उदी सजा मिलनी ही चाहिए दिया मतलब एदा बच्चा कहूगा जड़े रूल्स बने होए ने ना बस बच्चे दे दमाग चेह नहीं होदा कि उनना चमाना मुटा बदला कीता जा सकता बच्चा ही सोच होगा कि रूल्स आडवाइन चीक है कि रूल्स जीड़े बन गयों बन गयों तोड़े नहीं जा सकते एदे लिए इसी एक होर शब्द जीड़ा पेपर देवी चौंद है ओ भी वर सकते हैं जी मॉरल रियलिजम याद रखना तुसी है मॉरल पेपर चौंदा गा मॉरल रिय चोर है कुछ चोरी करके लेके जा रहे हैं एक कोई पुलिस आ लागा एन्हें उन्हों रोकिया ठीक है उन्हों पकड़े आये लालो दे हाथकड़ी लगाती है थे ते उन्हों जेल चे बंद कर दूगा इस बच्चे इस उमर देविचे ही सोच दिया कि हाँ ने चोरी कीती ह ते चोरी दिनू सजा मिलनी ही चाहिए दिया जेल होनी चाहिए ठीक है मलब इस दन्द कुछ ता मोरल रियलिजम बड़ा इंपोर्टेंट है अगर तो याद हुबे आपका कोल वर्ग दे विच भी कीता सी के लॉए और और दे विच सेज फोर सी लेवल दो दे विच कीता सी ता मॉरल रियलिजम उदे नाल भी मैच कर दागा स्टेज फोर नाल कोल वर्ग दी नेक्स जी चाइड बहेवियर इस बेस्ट ऑन पुनिश्मेंट एंड रिवार्ड सजा थे कोई नाम हना ओदे बेस्टे बच्चा भी ही वियर कर दा मान लो देखो बच्चे पढदे ने का इस सब्सक्राइब लिषए कनले के जा डिठन के लाओ अगर गर मेन रिवार्ड मिले अगर मैं नहीं करके जाओंगा ता मैंनो पुनिश्मेंट मिलोगे सकूल दे विच्छ परी किता होया था ता उत्थे शब्द सी गजी पेन एंड प्लैजर जो पहली स्टेज है दूस्टी देवेच तुसी याद रखना पुनिश्मेंट एंड रिवार्ड ते एक कासी कीवर्ड कीता है थे मौरल रियलिजम एदा मतलब भी तो नूँ पता होना चाहिए दा पेपर दे लई अच्छा जो थर्ड स्टेज है साड़ी उन्हों मैं एत्थी लेले हाना हेट्रोनॉमी ते रेसिप्रोसिटी तो के थोड़ा जी कम मैं एदा नौतो तेरां साल दे बच्चे देवेच आणगे क्योंके काफी जगा ते मैं तो नूँ पहली दास्टा सी के सेकेंड दे थर्ड नूँ सेकेंड दे वेची मर्द करके चल देने ता हेट्रोनॉमी रेसिप्रोसिटी ता मतलब एहे है उन्हों खुद सोचो के नौतो तेरां साल दा बच्चा स्कूल जानदा हाना ते अपने UC know दोस्त बां देने उधे मतलब फियर्श जिभेर्श थे हमों मर्द तहीं हंदे ुननना मेलें तो जान्क करते कर ACTले चीज्या नूँ जान्नना दी कोश़ेष दर पॉइंट दूप्रेट करके एद्ळन एЗए हिट्रोंमी रेसिप्रोसिटी तेवीचे तो रेस्भीव आपने विचारां दा जिड़ा हैगा हो बटांद्रा कर देने एक दूज्जे नाल बच्छे एदधां ते वो सिख देने तेक समझबना उन्दी कोशिश कर देने मुरैलिटी प्रती तई आजेगा जी तपीर जरोड में आजन्दा थे ग्रुप डिसकेशन बच्चेंदा में आजन्दा गा हेट्रोनॉम्मी रैसीप्रोसिटी देविच ते इनी गल्ली तुसी देविच याद रख लेनी हैं मोर देन्श अफिशन्ट होएगी पेपर देविच अडोल सेंस एरिया कवर हुंदा जिमें लालो सी तेरां तो ठारां साल आपा पहला जिकर कीता से तक काफी जगाते तुसी दास तो ठारां साल तक भी लिख्या तो नूं मिलजेगा याद रखना अपनी फोर स्टेज आगी जी आटो नॉमी जिदेविच अडोल से नूं खुद भी पता लग जूगा की सही है की गल्त है हना वह आव दी सम्मय देना सही है गल्त ही पहचान कर सकूगा इथे आखे तो क्यों दी एस ज्यादा हो गिया next child think that rules are not fixed and can be altered with the cooperation of society देखो इस तो पहला ली स्टेज देविच की सी हेट्रोनोमिच की सी बच्चे नुए लाग दा सी के rules ही सारा कुछ ने हना law and order rules तोड़े नहीं जा सकते हो fix ने हना इथे बच्चे नुए हो जूगा कि जे दूज्ये दे फाइदे ली पाले ले अगर सा आप पहला example दो तेन आप आप जंपल लेंनें जिवे पहला आप ग्जमपल लेंसे बच्चे नो लाग दा सी कि चूट बोलना गढ़ तैना यह लिएगी पर उत्ते बच्चे नो लाग दा सी कि मलब टोटली रॉंग है इथे बच्चे नहीं हुंदा कि अगर जा किसी इनसा जड़ी है कि थोड़ी बहुत ही डिवेलप हो जांदी है जा दूसरी एक्जंपल लेलो कि मानलो आपा लॉरेंस पोलबर्ग दे बिच पड़ेया थी का कि कोई परसन जा रहे है न ते मतलब सीरियस पेशेंट लेगे जा रहे आगे रेट लाइट आगी ता रेट लाइट ते देखो अपन पता है कि अपर उपना हुंदा गा पर वो पेशेंट काफी सीरियस है कि अगर अपा छेती शेती उन्हों हॉस्पिटल ना पहचाया तो अधी डैथ भी हो सकती है तो इत्थे आए हुंदा कि मतलब जो बच्चा है का उन्हों इद्दा लगूगा कि हां कोई ग सब्सक्राइब दाया सी मुर्यालिटी ओफ रियलिजम मलब रूट्स नहीं तोड़े जा सकते वहीं मतलब में नहीं है ना देयार एपसलूट ता इत्थे आगे जी मुर्यालिटी ओफ कोपरेशन इन्हों सी नोट कार लेना गा चोटी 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 यह टर्म से पेपर दे मतलब नहीं पता हों ता क्वेश्चन ता सी तांटेम्ट करांगी ना जे साननों मतलब पता होगे ता मुर्यालिटी ओफ कोपरेशन के सोसाइटी दी कोपरेशन देनाल ठीक है रूल्स चेड़े हागे ने उमाने मुट्टे बदले जा सकते ने यार नॉट फिक्स्ट ठीक ह वो ड्वाइन नहीं है गे वो फिक्स नहीं है गे दे कैन वी चींज्ट ता एह है गिया जी अपनी आटूनोमी ता एह अपपा पडिया ने अपने जीन पे अजे दी मॉरल डिवेल्प्मेंट दिये चार स्टेजर नाम याद रखने है ठीक है अन्ना देवेच गल की होई है और दमाह देवेच चंगी तरह समझ के फिट कार लेना ते फिर पेपर देवेच चाहे कोई भी कॉस्चन आवे मेरे अकॉर्डिंग तुसी ओ कॉस्चन अटेंप्ट कर ही लोंगे अगर तुसी थियोरी नू त्या नल समझा होगे ता आक्स आपाजीक mcq लए लन ने वैसे अपाए mcq अशड़ी क्नी कार सरफ घॉक्वन देन पर में यहां एक टोरी तकर नहिंं करते हैं यह ना ही पारखे के तो औन्ro आइडिया हो प्याज़े दें उन्सार इना विच्छों केड़े मतलब जो नयतिक विकास है वो दे जो चार पड़ा नहीं है नयतिक विकास है पुच्छा देखो कई जी जहां देखो पहला दा इंगलीश ते पंजाबबी नूँ देखो ठीक है सेमी लिख्या हो यागा दूसरी जड़ी मे देखने हैं कि प्याजे दी मॉरल डिवल्प्मेंट थियोरी दी केड़ी स्टेज नहीं है इना देविचो पहली ऑप्शन है जी एनॉमी इता है पढ़ी है येस बी ऑप्शन है हेट्रोनोमी जी रैसी प्रोसिटी एवी अपा थर्ड नमबर ते पढ़ी है सी ऑप्शन है आटोनोमी एडोसेंस ए भी पढ़ी है पर डी ऑप्शन है जी सेंसरी मोटर ए प्याजे दी ही स्टेज है बटे ही मॉरल डिवल्प्मेंट थियोरी दी नहीं हैगी ए हैगी आपनी कोगनेटिव डिवल्प्मेंट थियोरी दी तो अपना सही अंसर आजेगा जी यह थे sensory motor so इदना दी question है अगर तुसी theory नूँ थोड़ा बहुता समझ लेया था questions जा जो answer है MCQ दी जो option है उस लेक्ट करन देविच काफी दी हो जानता कम so ACG अपनी प्याजे दी moral development theory अगर तो नूँ एक लास वदिया लगी तो इस वीडियो नूँ प्लीज लाइक कर देओ शेयर कर देओ बद तो बद अते अगर चैनल नूँ भले तक तुसी subscribe नहीं किता था प्लीज सब्सकाइब कर देओ तो के एदे नाल जो creator है मैं तो नूँ पहला भी कहना कि totally free of cost वी सब्सक्राइब कर देओ तो ज्यादा जल्दी ते होर ज्यादा clarity नाल ते होर ज्यादा knowledge दे नाल नमिया नमिया वीडियो तो अडेली लेके होंदागा सो एसी जी अपनी क्लास अजती अगर तो उन्हों किसे topic दी समझ नहीं लगी ता तुसी नीचे comment section दे विच भी message कर सकने हो अते नाल ही अपना telegram ग्रुप पेगा उदा link दिता होया ता उत्ते भी जो भी new information है उपडेट हुँ दी है ता तुसी उन्हों भी join कर सकने हो सो तर्स अलोब पर तुदे क्लास थैंक यू जी थैंक यू सो मुच पर वाचि इस वीडियो